साथियों, मुझे ये भी जानकारी दी गई ही, कि तेजपुर उनिवर्सिटी, नौर्थ इसकी बायोडार्वर्सिटी और रीच हेरिटेज को समरक्षित करने का भी अभ्यान चला रही है। नौर्थ इसके आदिवासी समाज की वो भाषाएं जिन पर विलुप्त होने का खत्रा है, उनको डोकुमेंट करना बहुत सरानिय काम है। इसती तरह संत स्रिमंत संकर देव जी की जन्म भूमी, नौगाओं के बाता द्रव स्थान में सद्यों पुरानी लकडी पर उकेरी गई कला का, उसका प्रिदिर्विशन हो, या फिर गुलामी के कालखण में लिखी गई असम की किताबों और प्रेपर्स का डिजिटी कला हो आप वाकई इतने विवित कामों पर लगे हुए हैं, कोई भी इसको सुनेगा, उसको घर्व होगा, कि इतना दूर हिंदुस्तान के पूर्वी छोर पर, तेजपूर में ये तपस्या हो रही है, साधना हो रही है, आप वाकई कमाल कर रहे हैं। कि स्थानिय विशव पर, स्थानिय आवश्रक्ताव पर इतना काम, इतनी रिसर्च करने की परणा, आपको कहां से मिलती हैं। इसका जबाब भी तेजपूर उनिवर्सिटी केंपस में ही है। अब जैसे आपके होस्टेल्स, चराइदेव, निलांचल, कंचन जंगा, पटकाई, धानसिरी, सुबनसिरी, कोपिली, ये सभी परवतों, चोटियों और नदियों के नाम पड़ है। और ये सिर्फ नाम नहीं है, ये जीवन की जीत्वी जात्ती प्रयना भी है। जीवन यात्रा में हमें अनेक मुश्किलों, अनेक परवतों का सामना करना पड़ता है, कई नदियों को पार करना पड़ता है। एक बार का काम नहीं होता, आप एक परवत चड़ते हैं तो फिर दूसरी की तरह बढ़ते हैं। हर परवतों के साथ आपकी जानकारी भी बढ़ती है, आपका एक्सपर्टाइज भी बढ़ती है और नई चुनोतियों को लेकर आपका परस्पेक्टिव तायार हो जाता है। इती तरह नदिया भी हमें बहुत कुछ सिखाती है। नदिया कही साहा एक धाराओं से मिलकर बनती हैं और फिर समंदर में मिल जाती है। हमें भी जीवन में अलग-अलग लोगों से ग्यान देना चाहिए, सीखना चाहिए और उस सीख के साथ आगे बढ़ते हुए अपने लक्ष को प्राप्त करना चाहिए। साथियों, जब आप इसी एप्रोच के साथ आगे बढ़ेंगे, तो असम नौर्थीस देश के विकास में अपना योगदान दे पाएगा। आपने देखा होगा। कोरोना के इस कान में आत्म निर्भर भारत अभ्यान हमारी वोकेबलरी का अहम हिस्सा हो चुका है। हमारे सपनों के अंदर वो घुल मिल गया है। हमारा पुर्शार्थ, हमारे संकल्प, हमारी सिद्धी, हमारे प्रयास, सब कुछ उसके इर्द-गिर्द हम अनुभो कर रहे हैं। लेकिन आखिरी अभ्यान है क्या। आखिर बढलाओ क्या हुआ रहा है। क्या ये बढलाओ? शिर्फ रिसॉर्सी में है। kriegen बढलाओं सिर्फ फूजिकल इंफास्ट्रेक्टर में हैं। क्या ये बढलाओ सुर्प टेक्नलोची में हैं। क्या बढलाओ सिर्फ बढ़ती एकोनामिक और स्ट्टेजिक माइट का है। ऐसे हर सवाल का जवाब हामे है, लेकिन इन में से भी जो सबसे बड़ा परिवर्तन हैं, वो है इंस्टिंक का, एक्षन और रियक्षन के नजरिय का है, हर चुनोती, हर समस्या से निपटना का, हमारी वा देश का अंदाच, देश का मिजाच, अब कुछ हट कर है, इसका एक ताजा उदाहरा, तो अभी हमें क्रिकेट की दुनिया में देखा है, आप लोगों में से बहुतों ने भारतिय क्रिकेट टीम के ऑस्ट्रेलिया टूर को फॉलो किया होगा, इस टूर में क्या-क्या चुनोतियां हमारी टीम के सामने नहीं आईगी, हमारी इतनी बु चोट लगने के बावजूत हमारे खिलाडी मैच बचाने के लिए मैदान पर ढटे रहे, चैलेंजिंग कंडिशन्स इसमें नराज होने के बयाए हमारे युवा खिलाडियों ने चैलेंज का सामना किया, नए समाधान तला से कुछ खिलाडियों में अनुभव जरूर कम था लेकिन होसला उतना ही बुलत दिखा, उनको जैसे ही मोका मिला उन्होंने इतिहास बना दिया, एक बहतर टीम को अपने टैलेंट और अपने टेम्परामेंट में वो ताकत थी जिससे उन्होंने इतने अनुभवी टीम को, इतने पुराने खिलाडियों की टीम को पराजित कर दिया युवा साथियों क्रिकेट के मैदान पर हमारे खिलाडियों की ये परफर्मंस सिर्फ स्पोर्ट्स के लिहाद से इंपॉर्टन नहीं है एक बहुत बड़ा लाइफ लेशन भी है पहला लेशन ये कि हमने अपनी एबिलीटी पर विश्वास होना चाहिए चाहिए दूस दूसरा लेशन हमारे माइंड सेट को लेकर है हम अगर पॉजिटिव माइंड सेट से लेकर आगे बढ़ते हैं तो रिजल्ट भी पॉजिटिव ही आएगी त्रीस राव सबसे हैं लेशन अगर आपके पास एक तरफ सेफ निकल जाने का आप्शन हो और दूसरी तरफ मुश जरूर एक्स्प्लोर करना चाहिए अगर जीतनी की कोशिश में कभी कभार असभलता भी हात लगे तो इसमें कोई नुक्षान नहीं है रिस्क लेने से प्रयोग करने से डरना नहीं है हमें प्रोएक्टिव और फियरलेस होना ही पड़ेगा हमारे भीतर जो फेलियोर का डर ह होता है हम जो अननेसेसरी प्रेसर अपने उपर लेते हैं उससे जब आप बहार निकलेंगे तो फियरलेस बनकर उभरेंगे भी